अगर आपको लगता है कि आपकी जो वॉइस है वो मेरी तरह बहुत ज़्यादा बोरिंग है तो डोंट वरी, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे स्टेप बताने वाला हूं जिनके ज़रिए आप अपनी बोरिंग वॉइस को एक CINEMATIC VOICE में कन्वर्ट बहुत ही ईजिली कर पाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। एंड इस वीडियो के अंदर हम अपने लैपटॉप का यूज करेंगे। अगर आपको अपने मोबाइल के जरिए अपनी वॉइस को CINEMATIC VOICE में कन्वर्ट करना है, यानी कि एडिट करना है, तो प्लीज आप मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं और नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको सिखा दूंगा कि आप किस तरह से अपने मोबाइल के जरिए अपनी वॉइस को एक CINEMATIC VOICE में कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन चलिए फिलहाल अभी हम चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से मैं अपनी वॉइस को एडिट करता हूं। जैसा कि आपने वीडियो के स्टार्टिंग में देखा, ठीक इसी तरह की वॉइस। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको वॉइस एडिट करने से पहले तीन बेसिक रूल्स बता दूं वॉइस को रिकॉर्ड करने के। सबसे पहले तो आपके पास एक बेसिक माइक होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जैसा कि फिलहाल मैं यहाँ बोया का B Y M one mic use कर रहा हूँ। एंड सेकंड नंबर पे आप जिस जगह भी अपनी वॉइस को रिकॉर्ड कर रहे हैं, जैसे कि अगर आप अपने रूम के अंदर अपनी वॉइस को रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आपका रूम जो है वो सामान से भरा हुआ होना चाहिए, बिकॉज अगर आपका रूम खाली होगा तो उसके अंदर इको बहुत ज़्यादा आएगा और उससे आपकी जो वॉइस है वो थोड़ी सी बोरिंग लगने लगेगी। एंड गाइस तीसरे पॉइंट में आपको अपने माइक को, जैसा कि आप फिलहाल देख रहे हैं मेरा माइक ये हैगा, आपको अपने माइक को जितना क्लोज हो सके अपने मुंह के पास रखना है, जितना डिस्टेंस ये कम होगा उतना नॉइस कम रिकॉर्ड होगा। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूं कि हम किस तरह से अपनी वॉइस को एडिट कर सकते हैं like a cinematic voice. So finally guys मैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे आ चुका हूं और जो फिलहाल मैं software यूज कर रहा हूं वो प्रीमियर प्रो software है। एंड जैसा कि अभी आप देख रहे हैं यहाँ फिलहाल मैंने जिस क्लिप को एडिट करना है उसको इंपोर्ट कर लिया है अपने software के अंदर। एंड चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको किस तरह से अपनी वॉइस को एडिट करना है। सिंपली आपको इफेक्ट्स के अंदर आना है और इफेक्ट्स के अंदर आने के बाद यहाँ आपको सबसे पहले सर्च करना है बेस, एंड उसके बाद आपको बेस को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है अपनी वॉइस के ऊपर। एंड उसके बाद आपको इफेक्ट कंट्रोल के अंदर आना है और इफेक्ट कंट्रोल के अंदर आने के बाद आपको यहाँ बेस को सर्च करना है। एंड जैसा कि अभी आप देख रहे हैं ये है हमारा बेस, और बेस को यहाँ आपको अपनी वॉइस के हिसाब से ऐड करना है। जैसे कि फिलहाल मेरी जो वॉइस है उसके हिसाब से जो बेस है वो फाइव सही रहता है मेरे लिए, तो फिलहाल यहाँ मैंने बेस को फाइव डीबी तक बढ़ा दिया है। एंड उसके बाद आपको फिर से इफेक्ट के अंदर आना है और इस बार आपको ट्रेबल सर्च करना है और ट्रेबल को भी आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपनी क्लिप के ऊपर छोड़ देना है। एंड उसके बाद आपको ट्रेबल को थ्री तक रखना है। कुल मिलाकर अगर आप बेस थोड़ा सा ज़्यादा चाहते हैं अपनी वीडियो के अंदर तो आप बेस थोड़ा ज़्यादा रखिए और जो ट्रेबल है वो उससे थोड़ा सा कम रखिए। अगर आप ट्रेबल को थोड़ा सा ज़्यादा हाई कर देते हैं तो आपकी जो वॉइस होती है वो थोड़ी सी पतली सी आपको फील होगी, यानी कि नैरो वॉइस आपको फील होगी। एंड उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है इफेक्ट में डी नॉइज, एंड उसके बाद आपको फिर से डी नॉइज को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है अपनी क्लिप के ऊपर। और उसके बाद यहाँ आपको एडिट में आना है और एडिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको दो ऑप्शन शो होते हैं, एक हैवी नॉइज रिडक्शन और एक लाइट नॉइज रिडक्शन।
अगर आपकी वीडियो के अंदर नॉइज बहुत ज़्यादा है तो आप हैवी नॉइज रिडक्शन को यूज़ कीजिए, अदरवाइज आप लाइट नॉइज रिडक्शन को यूज़ कर सकते हैं। आपको हर एक कंडीशन में हैवी नॉइज रिडक्शन को यूज़ नहीं करना है। अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो आपकी जो वॉइस की क्लियरिटी है उसके अंदर आपको थोड़ा सा डिस्टॉर्शन देखने को मिलेगा। फिलहाल यहाँ मेरे हिसाब से मेरी वीडियो क्लिप के अंदर लाइट नॉइज रिडक्शन परफेक्ट काम करता है, तो फिलहाल मैं यहाँ से इसको यूज़ करूंगा और इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको इसे यहाँ से विंडोज को क्लोज कर देना है। एंड उसके बाद आपको फोर्थ इफेक्ट के अंदर एम्पलीफाई सेलेक्ट करना है, यानी कि सर्च करना है, और उसके बाद जो आपको ये एम्पलीफाई का ऑप्शन शो हो रहा है सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। एंड उसके बाद आपको फिर से इफेक्ट कंट्रोल के अंदर आने के बाद यहाँ एडिट वाले ऑप्शन में आना है और उसके बाद आपको यहाँ ये डिफॉल्ट शो होगा, सिंपली आपको यहाँ सेलेक्ट करना है और यहाँ आपको कुछ, अ, प्लस की वैल्यू देखने को मिलेंगी और कुछ आपको माइनस की वैल्यू देखने को मिलेंगी। अगर आपको लगता है कि आपको अपनी वॉइस को थोड़ा सा इंक्रीज करना चाहिए उसके वॉल्यूम को, तो आप यहाँ से प्लस की वैल्यू को सेलेक्ट कीजिए, अदरवाइज आप माइनस की वैल्यू को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ से मैं प्लस की थ्री डी बी बूस्ट को सेलेक्ट करता हूँ बिकॉज ये मेरे लिए परफेक्ट रहेगा, बिकॉज मैं इसी को ही यूज करता हूँ। फिलहाल इस वीडियो के अंदर जो भी सेटिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ, मैं ये सभी सेटिंग अपनी वीडियो के अंदर यूज करता हूँ अपनी वॉइस को एडिट करने के लिए। चलिए फिलहाल यहाँ से प्लस का थ्री डी बी मैंने सेलेक्ट कर लिया। एंड उसके बाद आपको इफेक्ट में फिर से आपको मास्टर सर्च करना है और उसके बाद आपको एक मास्टरिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और उसके बाद आपको फिर से एडिट में आना है और एडिट में आने के बाद यहाँ आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक ब्राइट हाइप का और उसके बाद आपको और भी ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आप अपने हिसाब से यहाँ डिफरेंट डिफरेंट ट्राई करके देखिए। फिलहाल मेरे हिसाब से अकॉर्डिंग टू मी जो मैं यूज़ करता हूँ, जो मेरे लिए सबसे बेस्ट रहता है, वो ब्राइट हाइप का ऑप्शन मेरे लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है। तो फिलहाल मैं इसको ही यूज़ करूंगा। आप यहाँ से अपनी मर्जी के हिसाब से ट्राई करके देखिए कि आपकी वॉइस के हिसाब से कौन सा परफेक्ट रहेगा। तो फिलहाल हम यहाँ से ब्राइट हाइप को चूज कर लेते हैं और फिलहाल यहाँ विंडो को मैं क्लोज कर देता हूँ। तो दोस्तों इतने इफेक्ट को यूज करने के बाद अभी जो आपकी वॉइस होगी वो एग्जैक्ट बिल्कुल सेम वही हो जाएगी जैसा कि अभी मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया। तो यहाँ आपको खुद से मैनुअली कुछ भी नहीं करना है, आपको प्रीमियर प्रो के अंदर आना है और जो मैंने आपको ये चार से पांच इफेक्ट बताए हैं आपको इन्हें यूज करना है। अगर आप अपनी वॉइस को थोड़ा सा और एनहेंस करना चाहते हैं तो यहाँ इफेक्ट में आपको सर्च करना है पैरा और उसके बाद यहाँ आपको पैरामेट्रिक इक्वलाइजर का एक ऑप्शन शो होगा। सिंपली आपको इसे भी ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और उसके बाद आपको यहाँ एडिट में आ जाना है और एडिट में आने के बाद यहाँ आपको वोकल एनहेंसर के नाम से एक ऑप्शन शो होगा। सिंपली आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है और इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको इसे, अ, विंडो को क्लोज कर देना है। एंड इतने इफेक्ट आपकी वॉइस को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए काफी होंगे। अगर आप अपनी वॉइस को थोड़ा सा और एनहेंस करना चाहते हैं तो आप यहाँ से जो इफेक्ट आपको प्रीमियर प्रो के अंदर दिए हैं आप इनको यूज कर करके देख सकते हैं, लेकिन फिलहाल मेरे लिए ये काफी है। जो लास्ट वाला इफेक्ट मैंने आपको बताया पैरामेट्रिक इक्वलाइजर, इसको भी आपको यूज करने की जरूरत नहीं है। जो पहले मैंने स्टार्टिंग में आपको बताए थे वही आपके लिए इनफ रहेंगे।
आपकी वॉइस को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए, सिनेमैटिक वॉइस में कन्वर्ट करने के लिए। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।